नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मिल्केक की रेसिपी जिसे हम 10 मिनट में घर पर जट पर से बना के तयार करेंगे और सिप दो चीजों से ही इतना स्वाधिश्ट और बढ़िया दानेदार हमारा मिल्केक बन जाएगा एकदम दानेदार होगा और एक करहें तो कि अ हमते ही आदे ालीये तो जितन चीनि है इतना ही अमपानी इसमें एट कर देंगे मेजरमेंट के लिए आप इस्तीमाल कर सकते है और हम छीनी को ठोड़ा 20 मिनिट के लिए हमें चला देना है ऐसा नहीं है कि हमें छीनी को घूलना है रण शलल देदा है अठिल दिदार उपनी चीनी अपीमक है यहां पे मैने मिल्क पाउडर ले लिए है और एक कप मैंने अभी मिल्क पाउडर डाला है और आप कोई भी ब्राइंड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं मैंने यहां पे प्राग का मिल्क पाउडर इस्तिमाल किया है प्राग का दूद्ध आता है प्राग का मिल्क पाउडर भी आता है तो हम is August 8,яв हम आधि कप मिल्क पналर और रीक जब जेड़ गड़ ने तो आधि कप और डालेंगे बना ले जाएंगे क्योंकि ना इसमें कोई ज्यादा पकानी की जरुवरत है और ना ही इसमें चासनी बनाने की है वह पुद्ट न है लिए पव मेन इसमें नीवु कर रस को निकाल कर रख लीजिए मीडियम साइज का एक नीवू था ये और चम्मच से अगर छोटी चम्मच से हम ये नीवू कर रस ना पे तो दो जम्मच है अब मैंने गैस ओन कर ली है और कड़ाई को इस तरह से पकने के लिए रख दिया है और इस तरह से चलाते रहेंगे तो चीनी जब थोड़ा सा घुल जाएगी तो ये पतला सा हो जाएगा और जू लम्म से भू भी अच्छे से घुल जाएंगे तो बस हमें इस तरह से चलाते रहना है और इसे पका लेना है इसे हमें लगातार चलाते इसलिए रहना है ताकि ये नीचे से लगे नहीं आज को भी हम मीडियम या धीमे पही रखना है फूल पे बिलकुल नहीं करना है और बस हमारी मिठाई जटपट से बन जाएगी अब नीवूकरस हमें निकाल के रखा था तो इसमें हम एड कर देंगे 2-3 मिनट के बाद थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें नीवूकरस डाल देंगे एक से दो बार के करीब इस तरीके से और इसे चलाते रहेंगे जैसे जैसे यह पकेगा तो यह गाड़ा हुना सुरू और बस पार बेसं लगता चलाते हुए अची से पके मौर den M युकाम देखेंगे इस अश्वे पकेश्वावा कंत्रेश कंद्धों पर सब् Tillожिकल कर जाले सुझी सबस्ताया है शच लिए जाने रोगे युए और दानेदार और ठिक हो जाए तब ही हम गैस को बंद करेंगे तो इसे हम धीमी आज में इसी तरह से लगाता चलाते हुए पकाएंगे तीन से चार मिनिट वाद ये अपने आप ही इस तरह से ठिक हो जाएगा बहुत ही बढ़िया पका रहेगा एकदम दानेदार हो जाएगा अब देखे कितना बढ़िया ये दानेदार सा हो गया है हमने धीमी आज में इसे इसी तरह से लगातार चलाते हुए पका लिया है हलका सा इसे हम एक color change करना है इसका जो लाल सा हलका सा color आता है न वो आना चाहिए इसमें तो इसमें हम डाल देंगे आधी चोटी चमच गी आप चाहें तो एक चमच गी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं आधी चमच गी डालने के बाद हम इसे अच्छे से mix कर लेंगे तो यह एकदम कढ़ाई को छोड़ देगा जैसे हम घी डालेंगे और इसमें हलका सा लाल पन आना शुरूर हो जाएगा घी पूरी तरह से optional है आप चाहें तो इसे बिना घी के भी बना सकते हैं और थोड़ा सा रिफाइन डाल सकते हैं आधी चोटी चमच के करीब और देखें ये अच्छे से अब इसका कलर चेन्ज हो गया है बहुत जदा आप हमें कलर चेंज नहीं करना है नहीं तो ये सूखा हो जाएगा जैसे हम मिलके एक को सेट करेंगे ये मतलब सेट होने पर सूखा सा हो जाएगा तो सूखा सा नहीं करना है मैं इसी तरह से गीला सा रहने देना है और बस अब हम कैस को बंद कर देंगे बंद करने के बाद हम इसे चला देंगे क्योंकि अभी हमारी कड़ाई गरम है और अब हम इसे निकाल लेते हैं ये परफेक्ट बनके तयार हो गया है यहाँ पर हमने एक बाउल ले लिया है इसे सेट करने के लिए कोई भी बरतन का आप इस्तिमाल कर सकते हैं या फिर बच्चों के लेंच बॉक्स में भी इसे सेट कर सकते हैं और मैंने इसी बाउल में इसको इस तरह से डाल दिया है अब हमें चम्मच की सायता से अच्छे से से दबा देना है आप देखें इसमें कितने बड़िया अच्छे से दानी पड़ी है और अच्छे से ये पका हुआ सोना सा है इस तरीके से अब हमने इसे अच्छे से सेट कर दिया है चारों तरफ हमने इस तरह से चम्मच की साहिता से चिकना कर दिया है अब हम इसे 10-15 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे और इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे 10 से 15 मिनड़ बाद हम इसे निकाल के दिखाएंगे मैंने चाकू की साहता से इसके चारों तरफ इस तरह से कर लिया है और इस तरह से अब हमने इसे निकाल दिया है निकालने में कोई परसानी नहीं होगी अगर हो तो आप जिस बरतन में भी इसे सेट करें, वो हलका सा गरम कर लें इसली ये निकल आता है, कोई दिक्कत नहीं होती है और जैसे चाहें पीसिस अब इसके आप कट कर सकते हैं जैसे पीस आपको मिल केक के पसंद हो और मैंने इसे कट कर लिया है आप देख रहे हैं कि काटने पर कितना जादा ये दानेदार बढ़िया सबन के तयार हुआ है बहुत ही टेस्टी और बढ़िया बना है एकदम दानेदार आज की रेसिपी उमीद है कि आपको जरूर पसंद आएगी मैं से तोड के दिखा रही हूँ कितना सौप्ट और दानेदार ये बन के तयार हुआ है मिलते हैं इसी तरह की और नई रेसिपी के साथ